स्टार्ट होते हैं किस तरह से थे चल में आते हैं उसके किस तरह के टाइप होते हैं किस तरह का पूछा जाता है चलिए पहला कोशन देखते हैं हम अशाब बोल चुके हैं कि जब भी चल का रिजनिंग के त्यार करें तो सीरीज और मिसिंग कारेक्टर यह दोनों तो सबसे पहले आपको फोकस होना चाहिए जैसा कि आपको दिख रहा है यह भी सीरीज में ही आता है बसरते यह लेटर गैपिंग वाला आता है कि बीच में बहुत सारा गैप है उसमें किस तरह से सीरीज इसको सजाय जाए जाकि पूरा सब में स 12 को generally 3 या 4 में हम लोग तोड़ सकते हैं तो अगर हम लोग 1,2,3 में तोड़े हैं यहां हो जाएगा तीन में तो यहां होगा यहां होगा यहां होगा और यह 3 होगा अब हम मानते हैं कि A, B, A, B, B तो यहां B से स्टार्टिंग है तो हो नहीं सकता है तो चलिए 4 में तोड़ तो अगर चार वाले में A अंत में B A है और फिर अंत में दोठो भी है यानि कि हो सकता है कि इसमें 4-4 बतोड़ेंगे तो A BBB बनेगा A BBB बनेगा फिर A BBB बनेगा तो आप देख पा रहोंगे कि 4-4 में कटवर्ट करने से A BBB, A BBB A BBB बन रहे हैं तो सब में BB बनेगा यानि कि option number 3 से ही हो जाएगा next question देखते हैं question number 2 यहां देखिए A है और A के बाद से फिर C है, C के बाद E है E के बाद G है उसके बाद next क्या होगा तो आप देख पा रहोंगे यह X का number 1 होता है इसका 3 होता है, इसका 5 होता है, इसका 7 होता है तो अगला 9 number होगा और 9 number में होता है I होता है तो यहां तो 1 में I भरा जाएगा और देख पा रहोंगे कि जो यहां later है उसका opposite letter मतलब कि A का opposite होता है Z, C का X, E का V उसी तरह से I का opposite जो होगा वो i का opposite r होगा मतलब यहाँ पर फर्ष्ट में आई आर भराएगा तो देख लेते हैं फर्ष्ट में आई आर पहला option है और चौंथा option है उसके बाद देखते हैं i है यहाँ पर k है यहने कि फिर j को gap किया तो l को gap करेगा तो यहाँ aim आएगा तो सबसे पहले aim तो सबसे पहले aim यहाँ है और aim का opposite v यहाँ है तो आपसा number 4 होगा तो इस तरह से हम लोग series के question को देखते हैं करते हैं next question है t है q है n है तो आप देखिए हमेशा numbering किजिए t का 20 होता है q का 17 होता है n का 14 होता है k का 11 होता है h का 8 होता है तो आप देख रहे होंगे कि सब में 3-3-3 घट रहा है उसे तरह से p का number होता है 16 16 में से 3 घट आएंगे तो होगा 13 और 13 पर होता है m तो m में तो आपको option 3 और 4 दोनों देख रहा होगा तो दोनों को रखा जाए या तो 3 होगा या तो 4 होगा फिर देख रहे हैंगे कि aim के बाद क्या होगा तो aim का चुकि 13 है 13 में से फिर 3 घट आएंगे तो 10 आएगा और 10 पर होता है j तो दोनों में j j है तो फिर 3 भी चेक करना पड़ेगा तो चुकि 10 में से फिर 3 घटेगा तो 7 बचेगा और 7 पर होता है जी इस तरह option नमबर तीसरा से ही हो जाएगा aim, j, j next question है देख पा रहे होगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि 4 option दिया रहेगा जी हाँ बिल्कुल odd odd चुनने के लिए 4 option में से एक कोई odd है एक तीनो एक जैसा रहेगा 4 option में से एक अलग रहेगा उसी अलग को चाटना है तो एक में pound a strilling है pound a strilling और दूसरा में है deustor mark deustor mark और तिसरा में n है और frank है तो आप देख पा रहे हो 4 option किसी ना किसी देश की मुद्रा है जिसे भारत का मुद्रा रूपया में गिना जाता है एक रूपया तरह से किसी ना किसी देश के ये 4 option में मुद्रा है जिसे pound a strilling का बात करें तो ये है kingdom का ये kingdom का है kingdom देशे united kingdom वहां कि राष्ट्रिय मुद्रा है pound a strilling दूसरा अगर बात करते तो डिश्ट्रच मार्क डिश्ट्रच मार्क ये जो है ये जर्मनी का है germany sorry g से होता है spelling g e r m a n y जर्मनी का है तो ये जर्मनी देश की मुद्रा है अगर एन का बात करें तो ये जापान का है जापान और ये है ये होता है जापान ये पूर जापान और नेक्स्ट है friends friends frank frank ये जो है देश का तो फ्रांस का है या suitager land का है तो दोनों देश का ये frank है तो हम ये बोल रहे है कि आप चारों को आप्शन को देखें तो ये जो है United Kingdom का राष्ट्रिय मुद्रा है जिसको नाम है पाउंड अस्ट्रिलिंग Germany का राष्ट्रिय मुद्रा को बोलते है डुस्ट्रोच मार्क तीसरा है जापान देश की मुद्रा को बोलते है एन वहाँ एन करके जिसे हम लोग यहाँ रूप्या बोले वैसे यहाँ एन चलता है और इसका बात करें तो फ्रांस में फ्रेंक चलता है और अस्ट्रिय जर्लेंड में भी फ्रेंक चलता है अब यहाँ से किलेर नहीं हुआ यहाँ तो मुद्रा के बात हो गई अब हमको यहां देश को देखिए एक नजर तो Kingdom, United Kingdom, Germany और France रहे या फिर Switzerland रहे यह तीनों European देश है यानि कि European महादेश में आते हैं लेकिन Japan जो है SEI महादेश है इसलिए यह तीनों के पेछा यह अलग है तो राइट अंसर इसका बनेगा इन तो आपको कुछ भी दिया रहेगा कुछ नग कुछ logic लेकर ही आपको तीनों को एक समान दिखना है यानि कि तीन एक समान रहता ही है अब कौन सा लोजिक आप समझ पाते हैं देन उसको ऐसे किया जाता है तो इसका अंसर होगा एन क्योंकि यह जापान का मुद्र है और जापान जो एसी आई है बाकि सब यूरोपिय है नेक्स्ट कोशन के देखते हैं यह इंगलिस में लिखा हुआ है कि रोसन इस टॉलर दन हार्दिक चले हिंदी आपको दिखाते हैं कि बोल रहा किर रॉशन हार्दिक से लंबा यह यहां बनाते हैं आर हार्दिक से लंबा है तो लो जिला हार्दिक सक्षोटा है इसका मतलब यही ठीम सुसील से छोटा हूजा रहा है जिधर मुस् freshly रहते हैं उधर छोटा, अविदर मोट खोला रहते है उधर बड़ा तो hard rigorica सुसिल से छोटा है इसका मतलब सुसिल बड़ा है आगे दीते कि nijia है harry से लम्बी है किन्तु hard curve से छोटी है अब देखे नेक्स्ट बताया कि nija kree harry ha e h e से harry बोल रहे है can जो है हेरी से लंबी है लेकिन हार्दिक से छोटी है ह for हार्दिक, ह e for हेरी तो बोला कि नीजा जो है हार्दिक से छोटी और हेरी से लंबी है next क्या बोल रहा है सुसील जो है रोसन से छोटा है अब सुसील रोसन से छोटा यही चारों पॉइंट्स को देखना है और फिर बाद में बोल रहा है कि बताईए सबसे लंबा कौन है तो सबसे लंबा आप खुद सोचिए सबसे छोटा कौन है तो मान लेते हैं हारदिक से बड़ा तो रोशन है अब रोशन से बड़ा तो रोशन से बड़ा इसमें से कोई नहीं है रोशन खुद बड़ा है अगर हम निजा का देखे तो निजा से बड़ा हारदिक है और हारदिक से बड़ा रोशन है और रोशन से बड़ा हारदिक खुद छोटा है किस से तो यहां पर लिखा हुआ है सुसील तो सुसील यहां पर आप देख रहे हों कि सुसील खुद छोटा रोशन से तो यहां सुसील बड़ा है भली हारदिक से लेकिन यही सुसील रोशन से छोटा है और आप देख पा रहे हो कि इस चारों पॉइंट में रोशन से बड़ा कोई नजर नहीं आ रहा होगा इसलिए खुद रोशन जो है सबसे बड़ा है या फिर चारों को आप सजा ल है होँ था ज कि हैं आप देख पा रहे होंगे सब चारों पॉइंट वाले सब में आ गया है जिससे पहला क्या बोला था कि रोशन जो है हार्दिक से बड़ा gentleman फिर बोला कि हार दिक आएगा, तब है याँ यह गलत हो जाएगा, यहाँ ऐसे वह जाएगा सूसील, फिर हारदिख, उसके बाद नीजा, उसके बाद हेरि, अब यह सही हो जाएगा मेरा मतलब कि यहां से रोशन उस से छोटा सुसील अब इस चारो पॉइंट सब में आ जाएगा अब सुसील जो है रोशन से छोटा यहां प्या गिया हार्दिक जो है सुसील से छोटा अब यहां बोल रहा है नीजा जो है हेरी से बड़ी है लेकिन हार्दिक से तो आप देख पारे होंगे कि चारो पॉइंट को एक में अगर मिला देंगे तो सबसे बड़ा आपको नजरा रहा है रोशन तो आपसे नमबर चौथा हो जाएगा तो इस तरह से ये इनिक्यूलिटी का कोशन था इनिक्यूलिटी में इसको चेंज करके तब बनाते हैं कि सबसे बड़ा कोन है सबसे चोटा कोन है चलिए अब नेक्ट कोशन 7 नमबर देखते हैं इस सेट का तो यहां पर ऐसे सवाल हम लोग पिछले सेट में भी किये हैं और बहुत सरी इंप्रोटेंट है डिक्शनरी से आता है कोशन इसमें बोल रहा है कि कौन सा इसका परियोग करके नहीं बना जा सकता है आप देख पा रहे होंगे इसमें इकोनोमिस्ट है तो इकोनोमिस्ट नोमिस्ट इससे तो बना जा सकता है अगर आब बात करें तो पोजीशन सभी ऑप्सन से ही चेक किया जाता है तो पोजीशन यहां से तो पोजीशन बना जा सकता है डॉक्टर जिहां आप डॉक्टर को नहीं बना सकते हैं क्योंकि यहां पर आर है और यहां पर आर है नहीं तो यहां पर इससे हम लोग डॉक्टर को नहीं बना सकते हैं इसलिए आपसे नमबर तिसरा सही हो जाएगा यह नहीं बनाया जा सकता है हमेसा सवाल को पढ़ेंगे चूज करेंगे और कभी कभी देता है कि कौन नहीं बना जा सकता है तो अभी डॉक्टर नहीं बना जा सकता है इसलिए राट अनसर हो जाहाग। नेक्स कोशन है 12 प्रश्ण है अब दिखे बोल रहा है कि एक प्रश्ण पत्र है जिसमें 12 गो टोटल प्रश्ण है कुल प्रश्ण है जिनमें से केवल 6 प्रश्णों का उतर देना है यह 6 प्रश्णों का परतेक का एक एक बिकल्प दिया गया है और परतेक प्रश्ण के 4 और एक प्रसन को चार भाग में बाटेंगे तो आठारचो का 72 ऑपिसे निम्बर. चलिए नेक्ट है missing character का question यहां three है यहां five है यहां one है तो यहां पर क्या होगा फोर seven two यहां पर यहां पर क्या होगा और यह सब relation बताया हुआ तो आप देख पाएंगे ऐसे में बहुत सोचना पड़ता है कि आखिर कैसे चीज़े आ रही है तो हम अमेशा एक hints करेंगे आपको कि जिस row या column में बड़ा number दिख जाए तो आप खुद समझें कहीं ने कहीं गुना का मामला जरूरा है क्योंकि गुना करने से याता है 35 आप एक का स्क्वा額र एक और एक 35 यानिकी सब का स्कॉरिंग करके आप जोड दिशे चर्चों के स्व defender और 17-49 और 24-49 paar सो स्व misunderstanding और चार को जोड़ेंगे तो 69 ऑप sou finish वैसे ही करेंगे तो इसका रहना अंसर हो जाएगा 84 option number दूसरा सही तो इस तरह से हम लोग missing character में देखना पड़ता है कि कैसे चीज़ों को row wise column solve करें कि column wise कैसे बात बन रही है वो चीज़े आपको खुद से समझना होगा खुद से दिमाग लगाना होगा देज सवाल होगे next question है 5 से 11 है 24 से 51 है आप देखिए 5 से 11 कैसे हो रहा है इतना बड़ा digit है तो कुछ न कुछ गुणा जरूर होगा गुणा करके देखता हूं 5 दूना 10 और एक जोड़ा 11 11 दूना 22 और इस बार 2 जोड़ा 22 दो 24 24 दूना 48 और 3 51 बना 51 दूना 102 और इस बार 4 जोड़ा हम क्या कर रहें सब में 2 से ही गुणा कर रहें लेकिन पहला मरतबा 1 जोड़ा 2 जोड़ा 3 जोड़ा 4 जड़ा तो अब कि 2 से गुणा करके और 5 जोड़ूंगा मतलब कि 2 से बढ़ेंगे 217 option number दूसरा से हैं तो इस तरह से हम चीजों को solution करेंगे तो कोई problem नहीं आएगा चलिए रहते हैं statement conclusion का कुछ statement दिया रहते हैं और दो ठो conclusion दिया रहेगा और हमको यह चेक करना होगा कि पहला हम कल भी बताया थे कल भी का मतलब पिछले दिन जो वीडियो जो बनाया था मैंने सेट वन का रिजनीं का तो हम लोग पिछले दिन ये भी बताया हुआ था कि statement में जो भी बाते दी गई है उसको 100% अगदम true मानना है और उसी को सही मान कर हमको निसकर स्कुछे करना है तो चलिए statement जो बोल रहा है सूरिय परकास का एक स्रोत है यानि कि एक light का बोल सकते हैं कि source है यानि कि sun जो है एक light का source है source of light है अब से लिए इसका conclusion पढ़ते है सूर्य परकास का एक स्रोत है यानि कि सूर्ज से परकास निकलता है तो क्या इससे थोड़े न कोई आदमे सोच सकता है कि चंद्रमा परकास का स्रोत नहीं है यानि कि हम सिर्फ only ये थोड़े न कहना चाहरे है कि सूर्ज ही केवल परकास का स्रोत है यहां केवल नहीं लगाय यहाँ इस बोलना चाहिए कि सूरज परकास का एक सोरोथ है अब हम इससे निश्कर्ष की कारण नहीं सकते हैं कि सूर्ज क presents की अलावा बाकी और कोई है ही नहीं ऐसा रॉख निकाल ही नहीं सकते हैं तो यह पहला घलत धूसरा बोलना है परकास का केवल एक ही स Yog यहां तो ऐसा कुछ नहीं बोला हम कोई बोलेगा कि सुर्ज परकास का स्रोध है और तो वैसा कोई दूसरा कभ़े निसमझ सकता है कि अच्छा यह बोल रहा है कि केवल जैसे मान लिया कि कोई बोला कि कहीं किसी जाने के लिए जैसे और अंगाबाद या देली जाने के लिए बस की सेवा आप ले सकते हैं अब ऐसा तो को जरूर नहीं है कि केवल बस ही के सुविधा है इसलिए उसके और भी स्ताधन है लेकिन आप बस से जाओ ऐसा ही बोला गया है तो आप ऐसा नहीं समझ सकते हैं कि कि और भी कोई सुविधा नहीं है देले जाने के लिए तो वही बात है सूर्ज परकास का एक सुरोत है बट आप इससे निसकर्ष नहीं निकाल सकते हैं कि केवल सूर्ज ही है और कुछ है यह नहीं ऐसा निसकर्ष निकलना गलत है तो यहां पर आप देख पारे हों दोनों नि तो न तो निसकर स्वन होगा नहीं तू होगा ओप्सन नूमर चौथा हो जाएगा नेक्ट है खाली अस्थान को फिगर वाला में भरना है कि कौन सा प्रश्णाक्रिती यहां आएगा चार ओप्सन में से जो इस फिगर को फुल्फिल करेगा तो फिर फिगर को अच्छा से दे कैमरा को हिलाने में थोड़ा दर के बाल अच्छा आता है तो यह इसकी अपनी कमी है तो चलिए हम लोग देखते हैं फिगर अप अच्छी दिख रही है अब आप देखिए ना कि यह और यह फिगर को अच्छा से देखिए और फिर नीचे वाले में आपको क्या नजर आ रह है तो यहां भी लेप्ट में जो ट्रियंगल नीचे है और यहां पर राइट में ही आएगा राइट में ट्रियंगल जो है उपर आएगा तो अब राइट में ट्रियंगल ऊपर तो दो आप्शन में है दूसरा में भी है चौथा में भी है अब आप देखिए कि इसके इट क इसको निचे करेंगे मतलब ऐसा option दू में है इसलिए दो को टिक करेंगे मतलब कि ऐसे questions में आपको ध्यान से देखना पड़ता है कि चीजें वहां पे figure में कैसे rearrange हो रही है जैसे arrange होगी वैसे ही आपको चार option को देखकर ही आपको arrange करना है सही arrangement होना चाहिए सही चीजें बैठना चाहिए देन आप उसको कर पाएंगे तो चलिए अब next question करते हैं नेक्स question बोल रहा है एक दो तीन चार option में से बोल रहा है अच्छा यह भेंडेग्राम को question है बोल रहा है कि तीन वर्ग उत्री अमेरिका साउथ राज अमेरिका और न्यू यार्क के बीच संबंद क्या है अगर आपको दिया यह भेंडेग्रम ए संजुक्त राज अमेरिका फिर है उत्री अमेरिका फिर है न्यू यार्क यह तीन दिये हुए और तीनों का भेंडेग्राम कौन सही होगा मतलब कि संजुक्त राज अमेरिका है उत्री अमेरिका है और न्यू यार्क है तो इसमें क्या होगा तो आप खुद समझ सकते हैं कि जो भी अमेरिकान है अमेरिका का एक सबसे छोटा भाग न्यू यॉर्क है अमेरिका में ही न्यू यॉर्क है तो गारांटी है कि एक सबसे अंत में छोटा बनेगा और उसके बाहर जो बनेगा वो उत्री अमेरिका होगा और वही उत्री अमेरिका संजुक्त राज अमेरिका मे आता है और उस राजय अमेरिका कोई भी अमेरिका निव यॉर्क जो है अमेरिका में है और उत्री अमेरिका में पढ़ता है तो हम यह बोल सकते हैं कि यह बनेगा बीच वाला निव यॉर्क न्यू और के बाहर बनेगा ऊतरी अमेरिका और ऊतरी अमेरिका के बाहर बनेगा संजुक्त राज अमेरिका तो ये पहला GPS न डायग्राम सही है चाहिए आप गोला वाला बृद का गोला गोला करें चाहिए ये करें उससे कोई फर्क ने पढ़ता है दोनों से यहीं सबस्क होता है, कि नियूयार्क सबसे दोनों में है यह अमेरिका में नियू और इत्लेका में जितना भी उत्लेका का पाट है वह संजुकत राज अमेरिका में आता है, तो यह इस से सबस्ट होता है तो यहां एक छिद्र तो रहेगा ही रहेगा और दूसरा छिद्र यहां पर रहेगा दो होल तो बन जाएंगे और चुकि इसके पिछले वाले में ऐसे बंद किया था तो अब हम लोग ऐसे खोलेंगे तो एक यहां छिद्र बनेगा एक यहां और एक यहां और फिर यहां पर आ प्रिछ में 4 फिधर उपस्तित एपसर सब्सक्रांभी जैगे पुरा खुल जाएगा जो कि यहां पर कुछ हिदर मौजूद नहीं होगा तो option number 30 से ही है next question है फिर से odd चुनने वाला है इस बार digit का है और सबसे tough तो यही वाला होता है मेरे दोस्त कि अगर 4 option में कोई number मिल जाए ना अब उसको ढूणना बहुत मुश्किल है कि किस basis पे एक को और चाटा जाए एक को बिशन चाटा जाए आखिर क्या वज़ा क्या लोजिक लगाए जाए आप देख पारे हैं वो 240 है हम यह कर्मा चाहिए कि 240 को 2 से डिवाइड करा कितना पराप्त हुआ 120 इसको 2 से डिवाइड किया तो बनेगा 136 136 इसको 2 से डिवाइड करा तो बनेगा 152 इसको डिवाइड करा 2 से तो बनेगा 1 और यहां से बनेगा 105 अब जो 2 से डिवाइड करके आया यहां पे आया 120 यहां पे आया 136 यहां 152 यहां 105 पास आब इसको देखिए जरा सब इढ़ेर नंबर है तीनों लेकिन ये जो है और है इस बेसिस पर चौत अफ्शन सभी हो घाएगा तो ऐसे सवाहों में बहुत टफ होता है चीज़ों को समझना कि आखे किस बेसिस पे हमने किसी को चाट किसको चाट है किस बेसिस पे किसको च सकता है तो आप बस प्रैक्टिस करें यहीं मेरा आप से रिक्वेस्ट है नेश्ट है इसमें भी और जहातना है एक है रज्यत यह है पलेटीनम एक जीनक है और एक स्कासा है मतलब सीलवर पलेटीनम और जीनक और ब्रॉंज जहां आप दोस्त अगर प्रियोडिक्टेबल कमेश्टि में पढ़े होंगे तो सीलवर एक अलग एलिमेंट्स है तत्व है प्रियोडिक्टेबल में आपको मिलता है सीलवर जिसको बोलते हैं एजी और पलेटीनम पी ती यह भी एक तत्व है जीनक जेडेन जिसका परवानु एलिमेंट्स नहीं मिला है तो हम यह बोल सकते हैं कि प्रियोडिक्टेबल में यह तीनों एलिमेंट्स होते हैं लेकिन यह एलिमेंट्स के तोरह पर नहीं होता है तो देन चौत अपसर हो सकते हैं दूसरा तरीका को यह भी सोच सकता है कि चुकि यह मिसरधात हुआ है यानि कोई भी लॉजिक हो लिश्मिन लॉजिक सटिक हो तो आप अंसर सही कर पाएंगे इसका राइट अंसर ब्रॉज होगा नेक्स्ट है, नेक्स्ट बुलेगा कि क्रम में, कौन सही क्रम में, मतलब कि सबसे पहले क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, ऐसे सवाल हैंने कि यहां पर क्रमा नुशार दिया जाता है, चार आप्शन दिया रहेगा, और बुलेगा कि सबसे पहले क्या होगा, उसके बाद क् तो आप इसमें थोड़ा से देखिए तो अंडा है उसके बाद लारवा होगा अंडा के बाद लारवा और लारवा के बाद होता है प्यूपा और अंत में होता है पतंगा तो इसका सही अरेंजमेंट बनेगा अंडा उसके बाद लारवा उसके बाद प्यूपा उसके बाद प और साउथ अमेरिका यानि कि दचनी अमेरिका और अफरीका दिया हुआ है यहां पर साउथ अफरीका दिया हुआ है आगे बढ़ते हैं पिछे जो दिया हुआ था हम लिख देता हैं साउथ अफरीका और अफरीका यानि कि दचनी अफरीका दिया हुआ था दचनी अफरीका न अफरिका और बाकी इधर है यूरोप एंड अस्ट्रेलिया एंड उत्रिय अमेरिका और सवाल एक बार पढ़ लिजे यहाँ पे दिया हुआ है सवाल बोल रहा है कि छेतरफल की दृष्टी से चेतरफल की दृष्टी से किस देश का सबसे ज़्यादा है उसके बाद कोन है तो आरोही करम आरोही का मतलब होता है बढ़ते करम यानिकि सबसे छोटा से स्टार्ट करना है फिर उससे बढ़ा कोन होगा फिर उससे बढ़ा कोन होगा that is आरोही करम एक होता है और रोही करम और पाचों जो देश दिया हुआ है दशनय अमेरिका अफ्रिका है और तिसरा में अगले पेज में है हम अबको दिखाएंगे यूरोप है अस्ट्रेलिया है और उत्रिय अमेरिका है packet तो इसमें बोल रहे हैं कि सबसे ज्यादा किस देश का है आरोही का मतलब होता है आरोही का मतलब होता है बढ़ते करम और और ओही का मतलब घटते करम तो आरोही का मतलब बढ़ते करब में सजाना है तो सबसे कम किसका है तो यहाँ पर तो साउथ अमेरिका है और अफरीका है तो चलिए सबसे कम जो होता है वो होता है इसमें अफरीका का सबसे कम होता है अफरीका का आप याद करेज़े तो दो के लिए option तो मेरे पास सब है उसके बाद होगा पांच नमबर पांच नमबर का मतलब है उत्री अमेरिका अफरीका के बाद उत्री अमेरिका उत्री अमेरिका के बाद दच्छनी अमेरिका यानि की चार दो के बाद यानि की अफरीका के बाद पांचवा उत्री अमेरिका उसके बाद दचनी अमेरिका मतलब कि पहला तो दो पांच एक यहां भी दो पांच एक है यहां तो है नहीं यहां भी दो पांच एक है तो पहला और चौथा हो सकता है अब दो पांच एक है उसके बाद अगर हम बात करें तो किसका होता है तो यूरोप का होता है तो दो पांच एक तीन तो दो पांच एक तीन तो आपसा नमबर चौथा पकड़ा गी है ऐसा है इसमें कहीं कोई नहीं है यह दो पांच एक चार है तो जो कि नहीं होगा तो सबसे बड़ा होता है सबसे कम होता है बुल सकते हैं क्योंकि आरोही है न तो बढ़ते क्रम में सजाना है सबसे कम हुआ आफ्रीका का सबसे जादा हुआ अस्ट्रेलिया का अगर हम लोग याद रखे तो सबसे कम होता है आफ्रीका का अफ्रीका के बाद अगर बात करें तो उत्री अमेरिका उसके बाद यूरोप उसके वाल आस्ट्रेलिया तो यह सीरीज बहुत सही है आरोहिक करम के वज़े से तो ऐसे होगा इसका आंसर नेक्स्ट कोचर है मिसिंग करेक्टर का दो नो इग्यारा साथ आठ पांच तेरा माइनस ते और यहाँ पे क्या होगा अब देखिए थोड़ा सो ध्यान से तो दो और नो को जोड़कर इग्यारा लिखर होगा बिल्कु सही आठ पांच को जोड़कर तेरा लिखर होगा यह भ लाना है तो तीन लाना है इसका मतलब दूसरा और तिसरा option खतम कि-3 है शॉत करह चाहिए उल्प 203 है अब हम लोगों को चाहिए कि यह साथ कैसे आ रहा है तो साय नौ मेंस दो घटाइए तो अध्म टाह टाइए तो बनेगा 9 और यहां से 3 में से अगर 7 घटाएंगे तो बन रहा है minus 4 जो कि बहुत सही है और 4 में से minus 6 करेंगे तो बनेगा minus 2 तो आप से number 3 सही हो जाएगा तो यह बिल्कुल missing character है missing character को जितना practice करेंगे यह बहुत दिमाग लगाने वाला question है यह बिल्कुल आपके mind पर depend करता है कि आप कितना जद्ली सोच सकते हैं इस question में चलिए next question देखते हैं next question बोल रहा है बिल्कुल यह board mask के रिये नियम पर solve होता है लेकिन आपको एक condition follow करना पड़ता है कि किसके बारे में क्या बोल रहा है जिसे P का अर्थ क्या करना है जोड़ तो जहां भी P आएगा जिसे इस equation में इस समिकरन में P का value यहां है तो यहां प आगा उसके बाद लिखा हुआ एस का अर्थ घटाव है तो जहां भी एस है यहां पर करना है घटाव और Q का मतलब भी बोला था गुना तो अब इसको बुड़ मास के नियम से solution करेंगे और जो answer आएगा उस 4 option में से देख लेंगे तो यह चीज़े ज्यादा hard नहीं है यह इस चीज में आपका दो बाते बहुत बढ़िया होना चाहिए पहला कि जो condition दे रहा है उसको सही से put करने आना चाहिए यानि कि किसका अर्थ क्या बोल रहा है उसको बैठाने आना चाहिए और number two important कि आप इस चीज़ों को कितना जल्दी calculation fast कर पाते हैं क्योंकि यह CHSL है timing बह बहुत बेटर होगा बोल चकते हैं next यहां पर बोल रहा है कि निमलीखित में से किस चीन को बदलने पर सही समीकरन होगा अब चीन को बदलने वाला जैसा कि हम लोग पहले वाले सेट में किये थे वहां भी same thing था लेकिन digit अलग थे अब हमको यह है ना कि इसमें option से चेक करना पड़ता है option में चेक करने का मतलब है कि minus के जगा भागा और भागा के जगा minus को change किजिए और फिर इसको solution करके कि क्या तीन आता है कि नहीं अगर नहीं आया तो दूसरे option को चेक किजिए नहीं आया तो तीसरे option को चेक किजिए मेरा मतलब कि जो किसके साथ किसके change होगा यह option से फटाफट चेक करके और देखाई जाता है कि किसको किसको change किया जाए तो हम अभी चली चेक करते हैं माइनस और भागा को यहने कि भागा के जगा पर माइनस के जगा पर भागा और भागा के जगा पर माइनस किया जाए तो बुढ़मास में पहले पहले भागा का होता है तो 8 बटा 12 का मतलब हुआ कि 2 बटा 3 और 2 बटा 3 को 3 से गुना करते हैं तो 3 से 3 कट गया तो बचेगा 2 और 5 में 2 7 और 7 में से माइनस 4 तो 3 तो बिल्कुल सही होगा, खुदा न खासता यहाँ पे हमको सब को चेक नहीं करना पड़ा पहला ही जैसे option चेक किये तो हमको पता चल गया कि यह दोनों को change करने से समीकरन सही हो जाएगा अगर ये दोनों को change करने पर नहीं आता तो दूसरा को check करते हैं इसको बदल करते हैं और check करते हैं कि फिर तीन आ रहाए कि नहीं तो ऐसे सवाल को हम लोग solve करते हैं चलिए next question देखते हैं next question बोल रहा है एक घं बाहरी सत्था पर लाल रंग है यानि कि बाहरी सत्था यानि कि जो भी घं है उसको चारो तरफ से red color से रंगा गया है दो इंच उंचा है दो इंच चोड़ा है और दो इंच आर पार है मतलब है कि लंबाई चोड़ाई उंचा सब दो दो इंच है यानि कि बोल सकते हैं कि घन है क्योंकि लंबाई चोड़ा है उचाई घन का ये बराबर होता है और ये लाल रंग सा सभी बाहरी सतह पर पेंट किया हुआ है यदि इसे बिंदू वक्त रेखा दिखा कर अनुसार एक इंच घन हो देखिए अब बोल रहा है कि जो बिंदू बिंदू काटा गया है ना दिया गया है फिगर में उतना इसको एक एक इंच का टुकड़ा निकाला जा रहा है एक एक इंच का जो भी डॉटोड दिया हुआ है एक एक इंच का टुकड़ा निकाल रहा है तो बोल रहा है कि लाल रंग के घनो के संख्या कितनी होगी दो साइड पे आप ध्यान से फीगर को देखिए सर्थे पहला बाद कि उपर भी red से सभी तरफ red से रंगा गया है और जो dot dot है यहाँ से यह dot dot नजर आ रहा है यहां से अगर इसको काट के निकालेंगे तो आपको कितना लाल रंग दिखेगा यहां पे लाल रंग, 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 यहां पे लाल आप किसी को भी निकालेंगे जो डॉडडट किया गया है तो आपको तीन सतह रंगिन होगा लेकिन यहाँ पर बोल रहा था कि केवल दो सतह रंगिन होगा तो इस घं में इस डॉडडट वाले को काट के अगर निकाला जाए तो केवल दो सतह किसी कभी रंगिन होगे क्योंकि क कौर्णर एटम का हमारे पस घं निकलकर घं का टुकड़ा निकलकर आएगा और अब जानते हैं कि कौर्णर का तीन सत्य है रंगीन होती है तो हम यह बोल सकते हैं कि यहां से कोई भी नहीं ऐसा निकलेगा जो केवल दो सत्य तो इसका अंसर हो जाएगा जीरो next question देखते हैं next question बहुत conditional question है इसमें आपको ध्यान से पढ़ना पड़ता है कि चीज़े क्या पोला जा रहा है पड़ेएगे उपर से बोल रहा है कि आकरिती में ब्रीत उन ब्यक्तियों को दर्शाता है जिनके पास कार है यानिकि ऐसे बोलें कि ब्रीत जो है कार को दिखाता ह आगे बोल रहा है कि त्रिभूज उन ब्यक्तियों को दरसाता है जिनके पास मोटर साइकल है त्रिभूज जो है बाइक को दिखाता है यानि कि मोटर साइकल को फिर आगे पढ़ेंगे तो बोल रहा है वर्ग जो है उन ब्यक्तियों को दिखाता है दरसाता है जिनके पास auto रिक्सा है यщति वर्ग जो है रिक्सा को दिखाता है रिक्सा और आगे जो पढ़िए आयत बोल रहा है जिनके पास frenilol得 आयत के लिए जो है ओ दिखाता है cycle अब चलिए सवाल बोल रहे है तो क्या बोल रहे है की आयत उन ब्यक्तियों के दर्शाथ आ है जिनके पस साइकल है यहां तक पहुग गया ऐसे छेतर बताएए जिन ब्यक्तियों के पास कार, मोटर साइकल और साइकल होना चाहिए लेकिन ओटो रिक्सा नहीं होना चाहिए अब आप देखिए तो यहां पे यह बता रहा है बृत क्या साइकल वर्ग क्या बता रहा है रिक्सा रिक्सा दिखा रहा है अच्छा तुरिभूज क्या दिखा रहा है यह दिखा रहा है बाइक और यह दिखा रहा है कार बोल रहा है कि कार बाइक मोटसाइकल साइकल होना चा नहीं होना चाहिए बाकि ये भी तीनों होना चाहिए तो बाकि इसको हटा करके। तीनों में common देख लिए तो तीनों में common यू है को बोले हैं कि टी है तो टी जी हाँ तीनों में common नहीं है ती आप देख पा रहे होंगे कि गोला में आ रहा है और आयत में आ रहा है तीरी भूज चे तो बाहर है तो हमको ऐसा ही point को ढूँड़ना था कि auto-risk सा नहीं हो इसका मत पर एक दिशा सुचक खंभा लगा हुआ है तो डारेक्सन के लिए हम लोग जानते हैं कि इधर होता है एस्ट इधर वेस्ट इधर होता है नोर्थ और इधर होता है सौथ हम लोग देखते हैं कि बोल रहा है कि यह दूरगठना के कारण इस परकार घूम गया कि पूर्व यह जो हम ब्रैकेट में लिख रहना वह बाद वाला हो गया है लेकिन यह गलती से घुरने के बाद से साउथ हो जा रहा है ऐसा बोला जा रहा है देखिए यहां पर पड़ यह बोल रहा है कि इस परकार घुमा गया कि पुरू दिशा का सूचक दच्छिन दिशा दिखाने अब पच्छिन दिशा में चलीगे तो पच्छिन दिशा तो यहीं है अब यह पच्छिन दिशा घुमने के बाद कौन सा दिशा होगा तो आप देखिए यह साउथ इधर चला जा रहा है उसी तरह से साउथ यहां जाएगा तो यहां पर आएगा वेस्ट ब्रैकेट में और जब चीन्ज होने के बाद एक यातरी जो है सीता वो पच्छिम दिसा में चले गई तो वह किस सामें जा नोर्थ हो जाएगा क्योंकि यही इस्ट जो है सॉस्त को बता रहा था तो यह इस्ट सॉस्क बताएगा मतलब एक अंक हमेशा anti-clockwise एक 90 डिग्री से anti-clockwise घुमेगा तो यहां south चल जाएगा यहां north आ जाएगा यहां वेस्ट आ जाएगा यहां पर north आ जाएगा तो यह इसका answer हो जाएगा उत्तर दिशा यानि कि वो जा रही थी पच्छिम लेकिन वो reality कौन सा दिशा है north है next जो दिया गया है एक matrix का question है और matrix वाले question को हम दिखाते हैं इसको पढ़ने का ज़रुरत नहीं है matrix का यही है पहचान की दो matrix दिया रहते है matrix 1 और matrix 2 और चलिए इसके पहले वाले दिखाते हैं कि क्या question बोल रहे हैं बोल रहे हैं कि matrix 1 और 2 में से आपको a sports का code चुनना है sports का यानि कि हमें सवाल पूछ रहा है कि a sports a sports का code क्या होगा sports का sports का code देखने के लिए आपको option से ही चेक करना पड़ेगा जिसे 6 7 है तो 6 7 यहां से 6 चला यहां से 7 चला तो यहां पे एस तो मिल गया सही है पाँच पाँच तो पाँच पाँच यहां होगा पाँच पाँच पी भी आना चाहिए दूसरा नमबर में पी है फिर तिसरा नमबर में ओ आना चाहिए O के लिए 3,1 O आया बहुत सही है 5,7 इधर से 5, इधर से 7 O के बाद R आना चाहिए बिल्कुल सही है फिर 6,9 इधर से 6, इधर से 9 R के बाद T आना चाहिए अभी तक तो सही है 8,7 इधर से 8, इधर से 7 यानि कि ए चीजे सही है यानि कि हम लोग जब भी matters का question मिले तो फटा फट देख कर जल्दी जल्दी मिलाएंगे कि क्या sports का मिल रहे कि नहीं जो सवाल दिया रहेगा bracket करके दोने तरफ से ऐसे ऐसे bracket दिया रहेगा और पुछेगा कि इसका code क्या होगा चार option में से अगर मान लेते कि सब का मिला रहे थे यहां S मिलने के बजाए 8-7 में T मिल जाता तो यह पुरा गलत हो जाता option फिर दूसरे option को चेक करते चारो option में किसी ना किसी एक पर फिट बैट जाता है तो अभी हम रोग जैसे option number 1 चेक यह तो sports का सब यहां S आ रहा था यहां S आ रहा था, यहां P आ रहा था, यहां O आ रहा था, यहां R, T, S ऐसे आ रहा था तो sports का बन गया तो यह सही हो जाएगा अब यहां पर कोई गलती मिल जाता जिससे 5-4 दिया रहा था question में तो 5-4 में 5-4 तो नहीं हो सकता है, 5-7 दिया रहा था तो 5-7 में आ रहा है, तो यहां तो आरने न चाहिए, हमको तो P चाहिए था इसलिए गलत हो जाता, तो matrix का question है, हमेसा जिसका पुछेगा फटा-फट देख करके 4 option को चेक किया जाता है, कि किस option को यह valid कर रहा है तो इस तरह से हम लोग किये, यह second reasoning का state का तो आप बिल्कुल अंत तक देखे, इसका बहुत बहुत आपके धन्यवाद फिर से हम next reasoning का state लाएंगे, तो बिल्कुल मेरे साथ जूड़ रहे हैं, बाकि thank you, बहुत बहुत धन्यवाद